ओम नमः शिवाय। मैं हूं astrologer के.एम. सिन्हा और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। देखिए, साप्ताहिक राशिफल ट्रैवलिंग के कारण थोड़ा विलंब से प्रस्तुत हो रहा है, लेकिन इस पूरे हफ्ते 22 से लेकर 28 तक कैसा बीतेगा आप लोगों को नोट करते हुए चलना चाहिए। सबसे पहले बता दिया जाए कि चंद्रमा की जो उपस्थिति रहेगी वो मिथुन राशि से लेकर सिंह राशि में चंद्रमा का गोचर होगा और प्रत्येक लगन पर इसका क्या प्रभाव होगा हमें इस वीडियो में समझना है। किसी भी ग्रह का, किसी भी जितने भी प्लैनेट हैं उसमें कहीं पर भी किसी का राशि परिवर्तन नहीं होगा और संक्षेप में समझेंगे हफ्ते का प्रारंभ, हफ्ते का मध्य और हफ्ते का अंत कैसा बीतेगा और लगन के अनुसार इसको चेक कीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मेष लग्न वाले जातकों के लिए। देखिए, मेष लग्न में चंद्रमा की जो उपस्थिति रहेगी वो आपके लगन के भाव से पराक्रम, चतुर्थ और पंचम भाव में चंद्रमा की गति होगी। इस समय आपका जो लग्नेश है अपने परम नीच राशि में जा रहा है, लेकिन चंद्रमा के रिस्पेक्ट में इसका नीच भंग समय समय पर हो रहा है। तो थोड़ा सा केयरफुल रहिए, ड्राइविंग करते समय आपको बहुत ज़्यादा सावधान रहना चाहिए। और इस समय मानसिक तनाव, कान में दर्द होना या दांत या ईएनटी से रिलेटेड किसी प्रकार की परेशानी हो सकती है। स्वास्थ्य को लेकर सचेत रहिएगा। हफ्ते का जो मध्य रहेगा वो सर्वाधिक अच्छा रहेगा और चंद्रमा सुख स्थान पर रहेंगे, मंगल चंद्र की युति बनेगी और ये युति से चंद्रमा जो रहेगा मंगल का नीचभंग भी होगा और साथ में ये समय जो रहेगा हफ्ते का मध्य, इसमें कोई भी काम करेंगे उसमें सफलता मिलेगी। प्रमोशन इत्यादि के लिए अगर वेट कर रहे थे तो शुभ समाचार मिलेगा और आय के साधन भी यहाँ पर बढ़ेंगे। किसी प्रकार का जो भाग्य का सहयोग होता है हफ्ते के मध्य में सर्वाधिक अच्छा रहेगा। हफ्ते का जो अंत रहेगा पुनः एक प्रकार की चुनौतियों से परिपूर्ण रहेगा। सुख के लिए काफ़ी मेहनत करना पड़ेगा, यानी सुख शांति के लिए आपको काफ़ी मेहनत करने के बाद ही सफलता मिलेगी। लेकिन फिर भी इनकम को लेकर, करियर को लेकर और जीवन साथी के सहयोग को लेकर हफ्ते का अंत भी अच्छा रहेगा। तो कुल मिलाकर केवल हफ्ते का प्रारंभिक दो दिन है उसमें आपको थोड़ा स्वास्थ्य से संबंधित किसी प्रकार की इशू हो सकते हैं, बाकी समय अच्छा बीतेगा। वृषभ लग्न की बात करते हैं। देखिए, वृषभ लग्न वाले जातकों के लिए चंद्रमा की जो गति रहेगी आपके लगन के सापेक्ष सापेक्ष में द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ भाव में ये गति करेंगे चंद्रमा। तो निश्चित रूप से हफ्ते का जो प्रारंभ रहेगा, अकस्मात जल दुर्घटना होना या दूषित जल इत्यादि पीने के कारण उदर संबंधित परेशानियां अकस्मात उत्पन्न हो जाना और किसी भी कंडीशन में जल वाले क्षेत्र में कोई भी कार्य को नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपके कोई भी काम वहाँ पर बनेंगे नहीं। गले में किसी ना किसी प्रकार का इन्फेक्शन होने की संभावना भी हफ्ते के प्रारंभ में दिखाई दे रही है। हालांकि विद्यार्थी वर्गों के लिए उतना ही अच्छा हफ्ते का प्रारंभ रहेगा। हफ्ते के मध्य में चंद्रमा स्वगृही रहेंगे और मंगल के साथ चंद्र मंगल की युति बनाएंगे और मंगल का नीच भंग करेंगे, तो निश्चित रूप से पराक्रम बढ़ेगा, मान पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी, लेकिन शरीर में ऊर्जा ज़्यादा बढ़ने के कारण पित्त की जो उपस्थिति रहेगी वो ज़्यादा रहेगा। माइंड थोड़ा ज़्यादा पैनिक हो सकता है, छोटी-छोटी बातों पर शॉर्ट टेम्परिंग हो सकती है, तो आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। और छोटे बड़े भाई बहनों से आपको सहयोग मिलेगा, मान पद प्रतिष्ठा में निश्चित रूप से वृद्धि होगी और धार्मिक क्षेत्र में अगर यात्रा हफ्ते के मध्य में करते हैं तो वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। हफ्ते का जो अंत रहेगा उसमें मिला जुला असर देखने को मिलेगा। एक तो जो काफ़ी दिनों से कार्य नहीं बन पा रहा था या कोई आपने ऐसी चीज़ों को सोच रखा है जिसको आपको एग्जीक्यूट करना था, किसी कारण से एग्जीक्यूट नहीं हो रहा था, वो आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट देगा। लेकिन जीवन साथी के साथ वाद विवाद होने की संभावना हो सकती है और इसके साथ साथ आपको वाहन चलाते समय बेहद सावधानी बरतनी चाहिए, नहीं तो परेशानी आगे चल के बढ़ सकती है। आ, किसी प्रकार का इन्वेस्टमेंट करना हो तो हफ्ते के मध्य में कीजिएगा, हफ्ते के अंत में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट नहीं मिलेगा। शेयर सट्टा लॉटरी में एक बड़ा नुकसान देखने को इस हफ्ते मिल सकता है, तो जितनी दूरी बनाकर रहिए उतना ही अच्छा रहेगा। कर्क लग्न वाले जातकों के लिए बात करते हैं। देखिए, कर्क लगन में जो चंद्रमा रहेंगे वो आपके लगन के सापेक्ष में द्वादश लगन और द्वितीय भाव में चंद्रमा की उपस्थिति रहेगी। द्वादश का चंद्रमा अकस्मात हफ्ते के प्रारंभ में ही यात्राओं के योग बनाएगा और उदर संबंधित किसी प्रकार की पीड़ा भी हफ्ते के प्रारंभ में करा सकता है, लेकिन हफ्ते का मध्य, हफ्ते का अंत आपके लिए सर्वाधिक अच्छा रहेगा। लग्न में बैठा हुआ नीच का जो मंगल है, एक तरफ जीवन साथी के साथ प्रेम संबंध को बढ़ाएगा, साथ में आपके जो शॉर्ट टेम्पर्ड है उसको भी कम करने की कोशिश करेगा। चंद्रमा और मंगल की ये युति मान पद प्रतिष्ठा को भी बढ़ाएगी और जो आपको शेयर सट्टा लॉटरी इत्यादि का लाभ है वो भी हफ्ते के प्रारंभ, हफ्ते के मध्य में ज़रूर देंगे। हफ्ते के प्रारंभ में ट्रैवलिंग से ज़्यादा समय आपका बीतता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन यात्राएं करने से कार्य आपके बनेंगे, कुछ रुकावटें आएंगी लेकिन कार्य आपके बनेंगे। हफ्ते का मध्य सर्वाधिक अच्छा है, लेकिन हफ्ते का अंत उससे भी अच्छा है। एक ही चीज़ आप, एक ही चीज़ का आपको ध्यान देना चाहिए कि अगर आप कहीं जल वाले क्षेत्र में जा रहे हैं तो उस वहाँ पर कोई एडवेंचरस कार्य ना करें, किसी प्रकार का जल से हानि होने की संभावना बन रही है हफ्ते के अंत में। लेकिन परिवार में प्रेम जो रहेंगे सभी के साथ अच्छे बने रहेंगे, छोटे भाई बड़े भाई या बहनों के साथ सहयोग जो रहेंगे वो भी आपके अच्छे रहेंगे। मित्रों के साथ किसी प्रकार का विवाद अकस्मात हफ्ते के अंत में हो सकता है, सावधानी बरतिए। इसके बाद सिंह लग्न की बात करते हैं। देखिए, सिंह लग्न वाले जातकों के लिए हफ्ते का जो चंद्रमा रहेगा, आपके लग्न भाव के रिस्पेक्ट में कहा जाए तो एकादश से लेकर लग्न भाव में चंद्रमा जाएंगे। तो हफ्ते का जो प्रारंभ रहेगा वो निश्चित रूप से विदेशों से इनकम को बढ़ाएगा, ऑनलाइन चीज़ों से आपके इनकम बढ़ेंगे, शेयर सट्टा लॉटरी इत्यादि में लाभ की स्थिति बनेगी और प्रेम प्रसंग भी बढ़ेगा। लेकिन हफ्ते का जो मध्य रहेगा उतना ही परेशानी वाला हो सकता है। कोई भी कार्य हफ्ते के मध्य में बिल्कुल मत कीजिएगा। विशेष रूप से अगर यात्रा करते हैं तो उसमें भी आपको परेशानी होते हुए दिखाई दे रहा है। लेकिन हफ्ते का अंत आपके लिए सभी प्रकार से अच्छा रहेगा। अगर आप विदेश में रहते हैं तो आपको अकस्मात किसी प्रोजेक्ट का मिलना, जिससे कि मन प्रसन्नचित रहेगा, कार्य व्यवसाय में लाभ मिलना और धन लाभ की स्थिति भी हफ्ते के अंत में आते आते मुझे दिखाई दे रही है। तो हर तरीके से कहा जाए तो केवल हफ्ते का जो मध्य है वो थोड़ा आपके लिए रिस्क वाला हो सकता है, बाकी समय आपके अनुकूल रहेगा। कन्या लग्न की बात किया जाए तो कन्या लग्न वाले जातकों के लिए चंद्रमा की जो उपस्थिति रहेगी आपके लग्न के रिस्पेक्ट में दशम, एकादश और द्वादश भाव में चंद्रमा रहेंगे। तो निश्चित रूप से हफ्ते का जो प्रारंभ रहेगा, एक तरफ जहां पर इनकम के साधन को बढ़ाएंगे, बड़े भाई बहनों के साथ संबंध अच्छे रहेंगे, मित्र रिश्तेदारों का भी सहयोग मिलेगा, वहीं दूसरी तरफ प्रेम संबंधों में कुछ कहा जाए दूरियां बन सकती हैं, किसी प्रकार के लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। इसके अलावा जो अच्छी चीज़ें होने वाली है वो कार्य व्यवसाय में उन्नति के योग हफ्ते के मध्य में दिखाई दे रहा है। शेयर सट्टा लॉटरी इत्यादि से लाभान्वित होने के योग बन रहे हैं और जीवन साथी का सहयोग हफ्ते के मध्य में बन रहा है। किसी प्रकार का नया कार्य में निवेश करना चाहते हैं, नया कार्य प्रारंभ करना चाहते हैं, हफ्ते के मध्य में करेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। हफ्ते का अंत भी उतना ही शानदार बीतने वाला इस समय, और यात्राएं हो सकती हैं, कार्य स्थान को, कार्य स्थल के को लेकर किसी प्रकार का चेंजिंग अगर आप करना चाहते हैं उसके लिए शुभ समाचार आपको दिखाई देगा। अगर आप विदेश जाना चाहते हैं, ट्रैवलिंग करना चाहते हैं, उसके लिए अच्छा समय रहेगा और लीगल मामलों में भी आपको सफलता मिलेगा। तो इस पूरे हफ्ते किसी एक लग्न के लिए सबसे अच्छा समय बन रहा है तो वो कन्या राशि, कन्या लग्न वाले जातकों के लिए पूरा हफ्ता बहुत ही अच्छा बीतेगा। इसके बाद हम बात करते हैं तुला लग्न वाले जातकों के लिए कैसा ये समय रहेगा। देखिए, तुला लग्न में चंद्रमा की जो उपस्थिति रहेगी वो आपके लग्न भाव से चंद्रमा की जो उपस्थिति रहने वाली है वो नवम, दशम, एकादश भाव में रहेगा। ये भाव भी चंद्रमा के लिए बहुत ही अच्छे रहेंगे। हफ्ते के प्रारंभ में शेयर सट्टा लॉटरी और लक का सहयोग मिलना और साथ में जीवन साथी का सहयोग मिलना हफ्ते के प्रारंभ में सीधा चार्ट में दिखाई दे रहा है। हफ्ते का जो मध्य रहेगा उसमें किसी भी कार्य को प्रारंभ करेंगे तो कुछ रुकावट के बाद ही कार्य पूर्ण होंगे। ऐसा नहीं कि एक बार आपने काम किया और वो आपको रिजल्ट मिले। तो हफ्ते के मध्य में किसी प्रकार के नए निवेश को करने से भी थोड़ा बढ़ना चा-, बचना चाहिए। लेकिन हफ्ते का जो मध्य रहेगा कार्य व्यवसाय के लिए अच्छा रिजल्ट देगा। चंद्रमा स्वराशि में रहेंगे, कर्क के चंद्रमा रहेंगे और आपका दशमेश चंद्रमा बनता है, इसलिए कार्य व्यवसाय को लेकर कोई बहुत ज़्यादा रुकावटें नहीं दिखाई दे रही हैं। लेकिन हफ्ते का जो अंत रहेगा उसमें कार्य व्यवसाय को लेकर रुकावट दिख रहा है और धन की स्थिति जो रहेगी वो मिश्रित रहने वाली है। मित्र रिश्तेदार इस समय हितैषी रहेंगे और कोई फंसा हुआ धन अगर रहेगा तो उसके मिलने की संभावना भी आपको हफ्ते के अंत तक आते हुए दिखाई दे रही है। वृश्चिक राशि की बात, वृश्चिक लग्न वाले जातकों की बात करें तो चंद्रमा की जो उपस्थित रहेगी आपके लग्न भाव से अष्टम, नवम और दशम भाव में रहेगा। अष्टम का चंद्रमा बिल्कुल अच्छा नहीं माना जाता है। प्रारंभिक दो दिन में उदर संबंधित पीड़ाएं उत्पन्न हो सकती हैं और साथ में किसी प्रकार के कार्यों में अवरोध उत्पन्न हो सकते हैं। कोई भी नया काम, कोई भी शुभ काम हफ्ते के प्रारंभ में नहीं करना चाहिए। हफ्ते का जो मध्य रहेगा उतना ही श्रेष्ठ रहेगा। भाग्य पूरे तरीके से सहयोग देगा। पिता के स्वास्थ्य में लाभ मिलना और साथ में धार्मिक यात्राओं पर ट्रैवलिंग करने का अकस्मात योग बनेगा। मित्र, रिश्तेदार, छोटे भाई बहन सभी से लाभ की स्थिति मिलेगी। और हफ्ते का जो अंत रहेगा, जीवन साथी के साथ पूर्ण रूप से सहयोग मिलना और संतान के क्षेत्र, संतान से संबंधित कुछ पॉजिटिव न्यूज़ हफ्ते के मध्य में, हफ्ते के अंत में आता हुआ दिखाई दे रहा है। कुल मिलाकर परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा। केवल हफ्ते के प्रारंभ में कुछ परेशानियां, जो प्रारंभिक दो दिन है उसमें कुछ परेशानियां आते हुए मुझे दिखाई दे रही है। धनु लग्न की बात करें तो धनु लग्न में चंद्रमा की जो उपस्थिति रहेगी, आपके लग्न भाव से सप्तम, अष्टम और नवम भाव में चंद्रमा रहेंगे, तो निश्चित रूप से हफ्ते का जो प्रारंभ रहेगा हर प्रकार की खुशियों से परिपूर्ण रहने वाला है। हर तरीके से कोई भी काम करेंगे आपके लिए अच्छा रहेगा। पार्टनरशिप से संबंधित कोई काम करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा और कार्य व्यवसाय को लेकर भी अच्छे समाचार मिलेंगे। जब अष्टम में चंद्रमा रहेगा, स्वगृही रहेगा, तो यहाँ पर भी बहुत खराब रिजल्ट एटलीस्ट गोचर में नहीं देगा, लेकिन काम को बनने भी नहीं देने वाला। यानी कुल मिलाकर उतार चढ़ाव हफ्ते के मध्य में दिखाई दे रहा है ज़्यादा। विशेष रूप से धन के संग्रह में कुछ परेशानी आपको दे सकता है, लेकिन आपका जो सहयोग रहेगा जीवन साथी से वो मिलता रहेगा। जिनके प्रेम प्रसंग चल रहे थे उसमें भी मधुर परिणाम देखने को मिलेंगे और सुख की अनुभूति भी आप कर सकते हैं। शेयर सट्टे से अगर कोई कार्य करते हैं तो हफ्ते के मध्य में बिल्कुल नहीं कीजिएगा, नुकसान हो सकता है। हफ्ते का अंत हर प्रकार के धार्मिक यात्राओं के लिए अच्छा और साथ में पिता के स्वास्थ्य लाभ मिलना और मित्र रिश्तेदारों से सहयोग मिलना ये चार्ट में दिखाई दे रहा है। तो कुल मिलाकर हफ्ते का प्रारंभ और हफ्ते का अंत आपके लिए अच्छा है।
मकर लगन की बात करते हैं। देखिए, मकर लगन में चंद्र की स्थिति बहुत अच्छे स्थिति में इस समय चंद्रमा नहीं रहेंगे, लेकिन फिर भी हफ्ते का जो प्रारंभ रहेगा चंद्रमा आपके छठवें में रहेंगे, फिर मध्य में सातवें और अष्टम में, यानी हफ्ते का जो अंत रहेगा उसमें चंद्रमा अष्टम भाव में रहेंगे। हफ्ते के प्रारंभ में निश्चित रूप से कोई भी आप काम करते हैं उसमें रुकावट देखने को मिलेगा। इवन जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर वाद विवाद हो सकता है। एक लंबी दूरी की यात्रा पर जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं, लेकिन अपने स्वास्थ्य को लेकर बहुत सजग रहिएगा, क्योंकि जिनको लो बीपी या हाई बीपी की परेशानी है, हफ्ते के प्रारंभ में दो दिन में परेशानी बढ़ सकती है। हफ्ते का जो मध्य रहेगा वो आपके लिए हर तरीके से अच्छा है। पार्टनरशिप में कोई भी नया काम करना चाहते हैं, जीवन साथी का सहयोग मिलना, हर तरीके से हफ्ते का मध्य आपके लिए अच्छा रहेगा। इवन दैनिक रोजगार के क्षेत्र में भी आपको सफलता मिलता हुआ दिखाई दे रहा है और कार्य व्यवसाय में लाभ की स्थिति भी आपको हफ्ते के मध्य में दिखाई देगी। कुल मिला के हफ्ते का मध्य ही मकर लग्न वाले जातकों के लिए अच्छा रहेगा। हफ्ते का अंत में भी कई कार्यों के रुकने की संभावना बन रही है। विशेष रूप से जो लोग किसी प्रकार के कार्यस्थल को लेकर काम करना चाह रहे हैं उनके लिए भी बहुत अच्छे समाचार नहीं रहेंगे। शेयर सट्टा से बिल्कुल दूर रहिए इस हफ्ते। कुंभ लग्न की बात करें तो कुंभ लग्न में चंद्रमा की जो उपस्थिति रहेगी आपके लग्न भाव से पंचम, षष्ठम, सप्तम भाव में चंद्रमा रहेंगे, तो निश्चित रूप से ये समय आपका जो प्रारंभिक दो दिन है वो आपके लिए हर तरीके से अच्छा है। प्रेम प्रसंग में प्रगाढ़ता आएगी, आय के साधन बढ़ेंगे, दूरसंचार माध्यमों से भी आप लाभान्वित होंगे और साथ में भाग्य का भी सहयोग मिलेगा। हफ्ते के मध्य में हर काम में रुकावट के बाद काम के सिद्ध होने के कारण थोड़ा मानसिक तनाव बढ़ सकता है और प्रेम प्रसंग में भी निराशा हाथ लगेगी। इसके अलावा जीवन साथी के साथ भी संबंध बहुत अच्छे हफ्ते के मध्य में नहीं रहेंगे। हर काम को आपको, कोई भी शुभ काम हो आपको हफ्ते के मध्य में करने से बचना चाहिए। हफ्ते के प्रारंभ में ही हर काम कीजिए या तो हफ्ते के अंत में आप कर सकते हैं, क्योंकि हफ्ते का जो अंत रहेगा वो कंपैरेटिवली मध्य से तो अच्छा रहेगा और यहाँ पर जो भी काम करेंगे वो जल्दी हो जाएंगे। मध्य में कार्य रुकते हुए दिखाई देंगे, हफ्ते के अंत में जल्दी कार्य हो जाएंगे और पार्टनरशिप से रिलेटेड भी अच्छे समाचार आपको दिखाई देंगे। कार्य व्यवसाय और धन की स्थिति यथावत बनी रहेगी। अंतिम लगन की बात किया जाए अर्थात मीन लग्न वाले जातकों के लिए चंद्रमा की जो उपस्थिति रहेगी आपके लग्न भाव के रिस्पेक्ट में चतुर्थ भाव से लेकर षष्ठम भाव तक चंद्रमा गोचर करेंगे, तो आ, किसी भी प्रकार के प्रॉपर्टी से लाभ होने की संभावना आपको दिखाई दे रही है। मदर का सहयोग यानी माता की अगर तबीयत खराब चल रही थी तो उनके तबीयत में रिकवरी देखने को मिलेगी और माता से सुख की प्राप्ति भी मिलेगी। अगर आप अपने जन्म स्थान के पास आना चाहते हैं तो ये भी आपके लिए अच्छा रहता हुआ मैं चार्ट में देख पा रहा हूँ। इसके अलावा हर तरीके से जो हफ्ते का मध्य रहेगा वो भी अच्छा रहेगा। धार्मिक यात्राओं पे परिवार के साथ जाने का योग बन रहा है या किसी पर्यटन स्थल पर जाने का योग भी बन रहा है, जो कि आपको निश्चित रूप से करना चाहिए। हफ्ते का मद आपके लिए श्रेष्ठ है। हफ्ते के अंत में खर्च की अधिकता थोड़ी ज़्यादा रहेगी, इसलिए खर्च को बैलेंस करके चलिए। और स्वास्थ्य को लेकर भी परेशानी केवल हफ्ते के अंत में दिखाई दे रही है, बाकी समय आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। तो ये था पूरा मेष से लेकर मीन लग्न वाले जातकों के लिए ये पूरा हफ्ता कैसा बीतेगा। अभी के लिए इतना ही। मैं हूं astrologer KM सिन्हा। ओम नमः शिवाय।